बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to lifestyle with Kiran. आज हम बनाएंगे custard. Custard बनाने के लिए हमें सबसे पहले जेली बनानी है, क्योंकि जेली बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होती है और कस्टर्ड की भी रौनक बढ़ जाती है। जेली बनाने के लिए आप दो कप गर्म पानी लें, इसके अंदर एक साशे डाल के इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। हम यहाँ बनाना फ्लेवर और स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की जेली तैयार करेंगे। आप चाहें तो आप अपने मनपसंद फ्लेवर की जेली तैयार कर सकती हैं। अब हम स्ट्रॉबेरी जेली बना रहे हैं। सेम प्रोसीजर के साथ हम साशे को मिक्स करेंगे। किसी भी डिश में डालकर सेट होने के लिए छोड़ दें। आप अपने मनपसंद डिश में डालकर सेट होने के लिए छोड़ दें। टू लीटर मिल्क का कस्टर्ड तैयार करते हैं। एक से डेढ़ कप दूध निकाल लेंगे। बाकी दूध को हम गर्म करने के लिए चूल्हे पर रखते हैं। जो दूध हमने निकाला था इसमें हम कस्टर्ड डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। हम यहाँ vanilla custard तैयार करेंगे। गरम दूध में डेढ़ कप चीनी शामिल कर रहे हैं। आप चीनी ज़्यादा या कम भी कर सकती हैं। चीनी हल करने के बाद थोड़ा थोड़ा कस्टर्ड डालेंगे और इसको हिलाते जाएंगे। याद रखें, आंच धीमी होनी चाहिए और चम्मच मुसलसल चलाना है ताकि गुठलियाँ ना बने। अब इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा करते हैं और क्रीम शामिल करते हैं। मैंने एप्पल्स पील ऑफ कर लिए हैं और उनको क्यूब्स में काट रही हूँ। आप इसे काटते ही कस्टर्ड में मिला दें ताकि काले ना हो जाएं। इसी तरह मैं बनानास को भी काट रही हूँ और कस्टर्ड में शामिल कर रही हूँ। हाफ टिन कॉकटेल शामिल कर रही हूँ। तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लें। Vanilla custard तैयार है। आप किसी भी डिश में डालकर छः से आठ घंटे तक ठंडा करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।